दोस्तों नमस्कार, मैं जितेंद्र कुमार। तो इस video में आज हम बात करेंगे कि profit up मोबाइल एप्लीकेशन, जो कि profitmart का ही एक नया वर्जन है एप्लीकेशन का, उसमें आप किस प्रकार से आप ट्रेडिंग करेंगे, कैसे आप फंड विड्रॉ करेंगे, कैसे आप फंड ऐड करेंगे, कैसे पासवर्ड फॉरगेट करेंगे और कैसे आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाए तो उसको अनब्लॉक करेंगे और कैसे बाई सेल करेंगे, ये सारी प्रोसेस मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। video थोड़ा सा लंबा होगा तो video को पूरा ज़रूर देखें और video अच्छा लगा तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और कुछ video मैं आपको I card पे दे रहा हूँ तो वहाँ पे जाके भी आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको profit up डाल देना है तो ये एप्लीकेशन आ जाएगा। इसको आपको डाउनलोड कर लेना है सिंपल सा, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे लॉगिन आईडी और पासवर्ड आएगा, पासवर्ड डालना है पड़ेगा। जब आप नया अकाउंट ओपन करवाते हैं तो आपके पास एक आईडी और पासवर्ड आता है, तो वो आपके मेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों पे आता है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आता है वो पासवर्ड, ठीक है। आपको अपने जीमेल पे जाना है सिंपल सा, आप ये देख सकते हैं ये मेरा पासवर्ड आया हुआ है मेरे पास, ठीक है। अगर एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं एप्लीकेशन डाउनलोड, ये आपकी लिंक दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। और मोबाइल के इनबॉक्स में भी आपको एक मैसेज आता है, आप ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से। तो ये जो पासवर्ड है आपको अब क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा इस पासवर्ड को आप देख के आप क्या करो, सिंपल सा यहाँ पे जो आपका एप्लीकेशन है वहाँ पे आपको डालना है। जैसे मेरी आईडी ये है और पासवर्ड मैं वहाँ से आपको देख के बना लूँगा। आप देख सकते हैं मैंने ये पासवर्ड यहाँ पे डाल दिया है। सिंपल सा यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये पासवर्ड आपको दिख भी जाएगा। इसके बाद वैलिडेट में आपको क्लिक करना है, सिंपल सा लिखा हुआ है। अब यहाँ पे क्या करना है कि जो आपका वो पासवर्ड आपके पास आया था वो पासवर्ड आपको डालना है। इसके बाद एक न्यू पासवर्ड, इसके बाद कंफर्म पासवर्ड, तो मैं वो पासवर्ड यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। इसके बाद न्यू पासवर्ड में आपको अल्फ़ा न्यूमेरिकल रखना पड़ेगा, मतलब एक, एक ए बी सी डी का लेटर, एक नंबर और एक आपको एट द रेट स्टार या फिर हैज ऐसा करके आपको कुछ रखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं अपने तरीके से बना रहा हूँ, आप अपने तरीके से इसको बना सकते हैं। ये देखिए मैंने अपना पासवर्ड बना दिया है। अब यहाँ पे सबमिट करेंगे, जैसे ही सबमिट करेंगे तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ आएगा, password change successfully, password will expire fourteen days, मतलब चौदह दिन के बाद ये ऑटोमेटिक एक्सपायर हो जाएगा, आपको नया बनाना पड़ेगा। इसमें सिंपल सा ओके में क्लिक कर देना है, फिर डायरेक्ट बैक पे चला जाएगा। अब यहाँ पे अपना पासवर्ड, जो भी आपने पासवर्ड डाल रखा है वो सिंपल सा आपको पासवर्ड मेंशन करना है और इसके बाद वैलिडेट में क्लिक करना है।
अब यहाँ पे बोल रहा है कि अनेबल टू रिकॉग्नाइज फिंगरप्रिंट। अगर आपके मोबाइल फ़ोन फिंगरप्रिंट सपोर्ट करता है तो आप सिंपल सा यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप फिंगरप्रिंट भी ऐड करें ताकि बार बार आपको पासवर्ड डालने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, तो आप देखिए कैसे फिंगरप्रिंट ऐड कर, ऐड करते हैं। अगर आपको अगर फिंगरप्रिंट नहीं लगाना है, अगर आप ओटीपी के थ्रू भी लॉगिन करना चाहते हैं तो ओटीपी के थ्रू भी आपका ये एप्लीकेशन लॉगिन हो जाएगा। सिंपल से यहाँ पे लॉगिन विथ ओटीपी में क्लिक करना है, ये बैक चला जाएगा। पासवर्ड आपको जो आपने पासवर्ड बना रखा है वो पासवर्ड। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ओटीपी बोल रहा है आपके मोबाइल नंबर पे। अगर आप उसको ओटीपी के लिए सेंड करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से आपको एक ओटीपी देगा। आ, उस ओटीपी के माध्यम से भी आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं अपना ओटीपी यहाँ पे डाल देता हूँ। लॉगिन में क्लिक करेंगे तो ये देखिए सिंपल सा आपका एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। ठीक है, अब सिंपल से हमें क्या करना है, अगर आपको यहाँ पे आपको मेनू दिख जाएगा, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। मार्केट है, फंड्स है, लिमिट्स है, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। बहुत सारी चीज़ें आपको डैशबोर्ड भी देखने को मिल जाएगा, जैसे निफ्टी है, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी। यहाँ अपने हिसाब से आप मोर में क्लिक करके आ, अगर आपको कुछ और इंडेक्स ऐड करना है तो सिंपल सा इसमें क्लिक करके, तीन ही इंडेक्स आते हैं इसमें। तो अगर आपको सेंसेक्स करना है, सेंसेक्स में क्लिक कर दिया, सेट कर दीजिए, यहाँ पे सेंसेक्स आपको दिखाने लगेगा। ठीक है, आप नीचे आएंगे, position, book profit and loss, इसके बाद लिमिट्स आएगा और मार्जिन अवेलेबल और मार्जिन यूज़ का भी ऑप्शन आएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको फंड वगैरह, एमटीएम और फंड वगैरह सब कुछ आपको दिख जाएगा। ठीक है, आ, अब सिंपल सा आप मेनू में क्लिक करेंगे। अगर आपको पे इन करना है तो सिंपल सा आप क्या करेंगे, आपको फंड ट्रांसफ़र में क्लिक करना है। ठीक है, इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपको अपना सेगमेंट सेलेक्ट करना है। ठीक है, आई एक्सचेंज जो भी आप अगर आ, किसी में भी आप, मतलब इसमें क्या है कि अलग अलग फ़ंड आपको नहीं डालना पड़ता है, एक ही फंड में आपका आ, दोनों चल जाता है। मतलब चाहे आप कमोडिटी में करें, करेंसी में करें या फिर इक्विटी डेरिवेटिव या कैश में करें, तो अगर आपका अलग अलग फ़ंड नहीं डालना पड़ेगा। तो आप सिंपल से एनएससी सेलेक्ट कर दीजिए, आपका यहाँ पे बैंक शो करने लगेगा, जैसे मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। इसके बाद सिंपल से यहाँ पे आप अमाउंट डालेंगे, इसके बाद इंटर जो भी अमाउंट आपको डालना है वो अमाउंट सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद सबमिट में आप क्लिक कर देंगे। ठीक है, इसके बाद आप यूपीआई के माध्यम से भी आप इसको पे इन कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, एक सेकेंड। ये तो नेट बैंकिंग वाला ऑप्शन है, ठीक है। आप ये देखिए, ओके में क्लिक करिए, यहाँ पे ये आ गया आपका, ठीक है। आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो भी आपने मोबाइल नंबर वो कर रखा होगा वो उसके नीचे email id आपको डाल, इसके बाद आपको यूजिंग नेट बैंकिंग में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको डाल के सबमिट कर देना है, तो आपका पे इन हो जाएगा, ठीक है। तो नेट बैंकिंग से ऐसे कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ यूपीआई के माध्यम से कैसे करते हैं। सिंपल सा आप देखेंगे पे इन जहाँ लिखा है उसके बगल में पे आउट लिखा है, उसके बगल में ही यूपीआई पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है आपको, ठीक है। जैसे इसमें क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का विंडो आपको ओपन होगा आपके मोबाइल फ़ोन पे, ठीक है, गूगल क्रोम पे। यहाँ पे आपको जो भी आपकी आईडी है वो सिंपल सा यहाँ पे आपको अपनी आईडी डालना है, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर डालना है, जो भी आपका पैन नंबर है। पैन नंबर डालने के बाद सिंपल सा इसमें सबमिट में क्लिक करना है। यहाँ पे आपको आपका अकाउंट नंबर दिख जाएगा। सिंपल से यहाँ पे आपका अमाउंट डाल डालना है। इसके बाद आपको सबमिट में क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट में आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप देखेंगे कि थोड़ा सा टाइम ले रहा है। कुछ इस तरह का इंटरफेस उसके बाद आपको देखने को मिलेगा। आप गूगल पे, फ़ोन पे, जिससे आप करना चाहते हैं उससे कर सकते हैं। मैं भी फ़ोन पे से कर रहा हूँ। इसके बाद आप ऑलवेज में सेलेक्ट करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इस तरह का कुछ नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद पे में क्लिक करेंगे और आप जो भी आपका यूपीआई पिन है वो पिन आप यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। आप ये देख सकते हैं फंड ट्रांसफ़र हो रहा है। ये देखिए आपका फंड ट्रांसफ़र हो चुका है। विद इन फाइव मिनट में आपका फंड आपके Demat account में शो होने लगेगा। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं लिखा हुआ है पेमेंट डन सक्सेसफुली, ओके, ठीक है। अब आपको अपने एप्लीकेशन पे दोबारा जाना है, सिंपल सा। ये देखिए आप अपने एप्लीकेशन पे आ चुके हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे थोड़ी देर के बाद यहाँ पे आपको फाइव मिनट्स के बाद आपको आपका अपना आपका जो भी फंड है वो शो शो होने लगेगा, ठीक है। तब तक मैं कुछ और फीचर्स के बारे में आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अगर आपको थीम चेंज करनी है, सिंपल से आप मेनू में जाएंगे, सेटिंग्स में क्लिक करेंगे और आपको देख पाएंगे यहाँ पे नाइट थीम का ऑप्शन लिखा हुआ है, इसमें क्लिक करेंगे तो आपका नाइट थीम का भी ऑप्शन आपको दिख जाएगा। इसके बाद अगर आपको पासवर्ड चेंज करना है तो सिंपल सा आप चेंज पासवर्ड में क्लिक करें, जो पासवर्ड आपने बना रखा है वो पासवर्ड डालें, न्यू पासवर्ड डालें, इसके बाद कंफर्म पासवर्ड डाल दें, ठीक है। और ये हो गया। तो अगर आपको अपना लेज़र देखना है तो सिंपल सा आप मार्केट फंड्स लिमिट्स, लिमिट्स के नीचे लिखा हुआ है लेज़र, लेज़र में क्लिक करेंगे तो आप अपना बैंक, ये जो आपका ट्रेड है वो स्टेटमेंट भी आप देख सकते हैं। हालांकि मैंने अभी कोई ट्रेड नहीं किया है इसलिए मुझे दिख नहीं रहा है। यहाँ पे अपना आप लेज़र भी चेक कर सकते हैं कि किसमें आपका काम हुआ है, कितना ब्रोकरेज लगा है, कितना चार्ज लगा है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर कोई आईपीओ चल रहा है उसकी जानकारी भी आप यहाँ से ले सकते हैं। सिंपल सा आप क्लाइंट कोड डालेंगे और यहाँ पे गेट ओटीपी जनरेट में क्लिक करेंगे, यहाँ से आप आईपीओ की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इसके बाद आप मार्केट में जाके आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे, एक्चुअली क्या है, ये जो एप्लीकेशन है थोड़ा सा एडवांस लेवल का एप्लीकेशन है, तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें और अच्छे से देखने को मिल जाएगी। मिड कैप के बारे में देखने को मिल जाएगा, small cap, S I P five hundred, S N P five hundred, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। और F I I S D I S की कितनी बाइंग हुई है, कितनी सेलिंग्स हुई है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। बल्क डील कितना हुआ है, और तो ये भी आप चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी एडवांस लेवल का सॉफ्टवेयर है। ओके, तो आप देख सकते हैं अभी ये जो आ, मैंने फ़ंड ऐड किया था, ये अवेलेबल मार्जिन वन थाउजेंड आपको आ, शो कर रहा है, ठीक है। अगर किसी कारणवश मेरा जो एप्लीकेशन है ब्लॉक हो जाए तो मैं उसको कैसे अनब्लॉक कर सकता हूँ, मैं आपको वो बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको लॉग आउट कर देता हूँ। ये मैंने लॉग आउट कर दिया, ठीक है ना। अगर मेरा अकाउंट ब्लॉक हो चुका है तो सिंपल सा मैं यहाँ पे जो लिखा हुआ है फॉरगेट, उसके बगल में अन, अनब्लॉक अकाउंट लिखा है, उसमें क्लिक करूँगा मैं। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालूँगा और यहाँ पे अपना पैन नंबर डालूँगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मैं सबमिट करूँगा तो मेरा जो अकाउंट है यूज़र अनलॉक सक्सेसफुली ऐसे अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। अगर मुझे पासवर्ड फॉरगेट भी करना है तो सिंपल से मैं फॉरगेट में क्लिक करूँगा, मेल आईडी डालूँगा अपना और पैन नंबर डालूँगा।
और सबमिट पे क्लिक कर दूंगा तो मेरा पासवर्ड फॉरगेट हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको स्पेशल पासवर्ड कैसे फॉरगेट किया जाता है, पासवर्ड कैसे न्यू बनाया जाता है, कैसे अकाउंट ब्लॉक किया अनब्लॉक किया जाता है, तो वो अलग से मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, लिंक मैं आई कार्ड में दे रहा हूँ, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब सिंपल सा अगर मुझे कोई स्टॉक इसमें वॉच लिस्ट में ऐड करना है तो सिंपल सा मैं वॉच लिस्ट में जाऊँगा। ठीक है, ये ये जो ब्लू कलर का बटन दिख रहा है इसमें मैं क्लिक करूँगा, प्लस वाले आइकन में क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपको एक्स वाई जेड जो भी आपको बनाना है उस नाम से आप बना सकते हैं। इसके बाद सबमिट में क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो और इसके बाद सबसे ऊपर लेफ़्ट हैंड साइड में आप देखेंगे यहाँ पे आप ये आपका आपके नाम का वॉच लिस्ट आ चुका है। अब सिंपल सा अगर कोई भी आपको स्टॉक क्या है आपको लेना है या सर्च करना है, जो भी करना है, तो सिंपल सा क्या करेंगे, डैशबोर्ड पे आएंगे आप। ठीक है, अब सिंपल से यहाँ जो सर्च लिखा है वहाँ पे जैसे मुझे लेना है इकतालीस हज़ार चार सौ का कॉल ऑप्शन अगर मुझे लेना है बैंक निफ्टी में, तो सिंपल से मैं यहाँ पे इकतालीस हज़ार चार सौ में क्लिक करूँगा। ठीक है, इसके बाद देखेंगे 9 मार्च की एक्सपायरी दिखा रहा है इकतालीस चार सौ को सी ई, इकतालीस चार सौ का पुट ऑप्शन। ठीक है ना, उसके अगली एक्सपायरी का भी दिखा रहा है यहाँ पे। तो मुझे सिंपल सा इकतालीस चार सौ का नौ मार्च वाला एक्सपायरी लेना है, तो मैं सिंपल सा ऐड में क्लिक कर दूँगा तो ये स्क्रिप्ट मेरी ऐड हो जाएगी। आप बैक जाके आप देख सकते हैं, ये मैं बैक गया। ठीक है, ये देखिए आपका ये ऐड हो चुका है। ठीक है, उसी तरह से अगर आपको इस स्क्रिप्ट को डिलीट करना है तो सिंपल सा यहाँ पे आ, ऐसे क्लिक करेंगे, राइट स्वाइप करेंगे और डिलीट में क्लिक करेंगे तो ये आराम से आपका स्क्रिप्ट डिलीट भी हो जाएगा। ओके, अब मैं बता देता हूँ इसको बाई और आ, सेल कैसे करते हैं। ठीक है, आपको अगर आ, सिंपल सा स्टॉक स्टॉक ऑप्शन की अगर कुछ कॉल ऑप्शन वगैरह लेनी है तो सेम सेम यहाँ पे आप सिंपल सा जैसे मान लीजिए आपको रिलायंस लेना है, रिलायंस को कोई और कॉल ऑप्शन लेना है तो सिंपल सा रिलायंस डालिए। आप रिलायंस डालेंगे, इसके बाद जो भी आपको लेना है यहाँ पे, जैसे तेईस सौ अस्सी का मुझे सीई लेना है, मैं यहाँ पे डाल दूँगा। तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सपायरी के साथ आपका ये यहाँ पे आ जाएगा। ये आप ऊपर देख सकते हैं, ये मैं ऐड में क्लिक कर रहा हूँ, ये स्क्रिप्ट मेरी सिंपल सा यहाँ पे ऐड भी हो जाएगी।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिलायंस का कॉल ऑप्शन ये मेरा सिंपल सा ऐड हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आप आ, कोई भी script को आ, आ, ऐड वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको एम सी एक्स का भी कुछ आपको सेलेक्ट सर्च करना है तो वो भी आप यहाँ से इजीली सर्च करके वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ इसको बाई कैसे करते हैं। अगर आपको निफ्टी बाई करनी है या फिर बैंक निफ्टी कुछ भी आपको बाई करना है व्हाटएवर, जैसे मुझे बाई करना है इकतालीस हज़ार आठ सौ का सी ई बाई करना है, ठीक है। मैं सिंपल से इसमें क्लिक करूँगा, आप ये देख सकते हैं सिंपल से मेरे सामने ये ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप मार्केट डेप्थ, फ्यूचर, ऑप्शन, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ऑप्शन चैन वगैरह यहाँ पे आप इजीली देख सकते हैं। आप देख ले, आपको देखना है तो आप देखें, और आप इसके बाद बैक करके यहाँ पे बाई चार्ट भी आप देख सकते हैं। इसके बाद बाई में क्लिक करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे दो चीज़ें हैं, अगर अभी चल रहा है चार रुपये साठ, चार रुपये पचास पैसे, और अगर मुझे क्या करना है सिंपल सा लेना है इसको किसमें, आ, अगर इसको लेना है मुझे दस रुपये से, ठीक है। तो यहाँ पे जो लिखा है ऑर्डर टाइप, उस पर मैं एस एल सेलेक्ट करूँगा और इसके बाद ही मैं क्या करूँगा, यहाँ पे अपना प्राइस डालूँगा, कितना दस डालूँगा प्राइस पे, और ट्रिगर प्राइस में मैं उसके नीचे डालूँगा, ये पाँच पैसे नीचे डालूँगा। प्रोडक्ट टाइप में अगर आप नॉर्मल सेलेक्ट करेंगे तो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं कल के लिए, एक्सपायरी तक के लिए। एम आई एस इंट्राडे के लिए होता है। सी ओ ऑर्डर में आप टोटल Stoploss के साथ काम कर सकते हैं। बी ऑर्डर अभी काम नहीं करता। ए एम ओ ऑर्डर मतलब आफ्टर मार्केट, अगर मार्केट नहीं खुला है, पन, मार्केट पंद्रह से पहले भी आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने ये किया, रिव्यू बाय ऑर्डर में मैंने क्लिक कर दिया। हाँ, आप देख सकते हैं ये मेरा जो पोजीशन है अभी आप देखेंगे ये पेंडिंग में शो करने लगेगा, ठीक है। कभी भी अगर आपको, अगर कभी भी आपको जो प्राइस चल रहा है उस प्राइस से ऊपर आपको लेना है तो सिंपल सा आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एस एल सेलेक्ट करके लेना पड़ेगा। अभी मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद अगर आपको, अगर आपको चार रुपये पचासी पैसे या फिर पचास पैसे से लेना है इसको, तो सिंपल सा आप क्या करेंगे, यहाँ पे प्रोडक्ट टाइप में एम आई एस या फिर इंट्राडे जो भी आपको सेलेक्ट करना है कर लीजिए। इसके बाद जो यहाँ पे लिमिट, आ, आ, लिमिट लिखा हुआ है, लिमिट में सेलेक्ट करके यहाँ पे जो भी जिस प्राइस से आपको लेना है वो प्राइस डाल के आप क्या कर सकते हैं, रिव्यू बाय ऑर्डर में क्लिक करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, आपका ऑर्डर लग जाएगा। ये देखिए अभी मेरी पोजीशन पेंडिंग में है क्योंकि मैंने चार रुपये से यहाँ पे बिड डाल रखी है, ठीक है।
अब इसको मैं क्या करता हूँ, मार्केट से लेने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। ये पेंडिंग ऑर्डर है, पेंडिंग ऑर्डर में क्लिक करेंगे, मॉडिफाई में क्लिक करेंगे। मॉडिफाई में आप क्या करेंगे, अगर आपको यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको मार्केट से ले लेता हूँ, ठीक है। जो मार्केट चल रहा है अभी कितने रुपए चल रहा है, ठीक है। मैंने मार्केट से इसको अभी ऑर्डर सबमिट सक्सेसफुली कंप्लीट। आप सिंपल से आप डैशबोर्ड पे जाएंगे तो ये देखिए एमटीएम जहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे आपका प्रॉफिट एंड लॉस दिखेगा, ठीक है। और यहाँ पे ऑर्डर ऑर्डर्स में आपको दिखेंगी कि कितनी आपकी पोजीशन कंप्लीट है, कितना कैंसिल है। यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर दिख जाएंगे, यहाँ पे जो ट्रेड हुआ है, ट्रेड एक्सक्यूट हुआ है, वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब सिंपल सा आप क्या करेंगे, अगर मुझे जैसे इसको निकालना है, ठीक है, या फिर Target लगाना है, सिंपल सा अगर मुझे Target लगाना है तो सिंपल सा मैं इसमें क्लिक करूँगा, स्क्वायर एफ में क्लिक करूँगा और यहाँ पे लिमिट सेलेक्ट करके लिमिट सेलेक्ट करके जो प्राइस से मुझे निकालना है, जैसे छः रुपये से मुझे निकालना है ये पोजीशन, तो मैं क्या करूँगा, सिंपल सा यहाँ पे पाँच, सिंपल सा अगर मुझे छः रुपये से निकालना है, यहाँ पे छः डालूँगा और कुछ नहीं करूँगा, सिंपल सा मैं रिव्यू बाई ऑर्डर में क्लिक कर दूँगा तो ये मेरा Target लग गया, आप ये देख सकते हैं। उस ओके, इसी तरह से आप इसमें Stoploss भी मेंशन कर सकते हैं। सिंपल सा इसमें आएँ आप, इसमें क्लिक करें, स्क्वायर एफ में जाएं, ठीक है। इसके बाद क्या करें, Stoploss के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा जो पोजीशन आपने ले रखी है आ, उस पोजीशन को पहले क्या करना पड़ेगा आपको, या तो Target लगाना पड़ेगा या Stoploss, दोनों एक साथ में नहीं लगते हैं। तो सिंपल सा आप क्या करें, आपको जो आपकी पोजीशन पेंडिंग है Target वाली, आप पोजीशन पे जाएं, आपका जो पेंडिंग में दिख रहा होगा, सिंपल सा ये पेंडिंग में दिख रहा है, पहले इसको आप कैंसिल करें, ठीक है, ओके। इसके बाद फिर से क्या करें, आप डैशबोर्ड में जाएं, एमटीएम में क्लिक करें, इसके बाद यहाँ पे क्लिक करें, स्क्वायर एफ में जाएं और सिंपल सा यहाँ पे लिमिट डाल के आप लिमिट डाल के प्राइस डाल दें और ये सबमिट कर दें, ठीक है। तो ये आपका जो है Stoploss लग जाएगा, ठीक है। आपको लिमिट नहीं सेलेक्ट करना है, वहाँ पे आपको एसएल सेलेक्ट करना है। जो ऑर्डर टाइप था आपका, वो ऑर्डर टाइप में आपको सिंपल सा स्क्वायर एफ ऑर्डर टाइप में आपको एस एल सेलेक्ट करके आपको ये पोजीशन डाल देनी है, ठीक है। तो इस तरह से आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में अपना पोजीशन ले सकते हैं, Target लगा सकते हैं और Stoploss भी लगा सकते हैं आप, ठीक है। कैश की पोजीशन में सिंपल से अगर कोई कैश की पोजीशन लेनी है, ठीक है, तो आप सिंपल से क्या करें, यहाँ पे वॉच लिस्ट में जाएं, यहाँ पे सिंपल सा आप जो आपको स्टॉक सर्च करना है, जैसे आइडिया मुझे लेना है, आइडिया मैं सेलेक्ट करूँगा, ऐड में क्लिक कर दूँगा, ये मेरी वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगी, ठीक है। ये आइडिया आ गया। अब यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, दो ऑप्शन आ रहे हैं आपके पास, बाई और सेल का। बाई में जैसे मैंने क्लिक किया, ठीक है ना, सेम क्वांटिटी एक, ठीक है। इसके बाद सीएनसी मतलब ये होता है कि आप इसको होल्डिंग में रख सकते हैं। एमआईएस ऑर्डर मतलब इंट्राडे, सीओ मतलब कवर ऑर्डर, Stoploss के साथ लगता है, बी ऑर्डर अभी काम नहीं कर सकता। सिंपल सा रिव्यू में क्लिक करेंगे, लिमिट डाल के, जैसे मुझे लेना है पाँच रुपये से पाँच डाल दिया और रिव्यू बाय ऑर्डर और सबमिट में मैंने क्लिक किया, तो ये क्या हो जाएगा, सिंपल सा जो मेरी पोजीशन है वो लग जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, profitmart के नए एप्लीकेशन profit up में आप बाई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, पे इन कर सकते हैं। और आपको मैं एक पे आउट का भी ऑप्शन दिखा देता हूँ। सिंपल सा आप मेनू पे जाएंगे, आप फंड में क्लिक करेंगे और सिंपल सा क्या करेंगे, पे आउट में क्लिक कर देंगे। सॉरी, पे आउट में आप क्लिक करेंगे, जो भी आपका फंड रहेगा यहाँ पे आपका नीचे दिख जाएगा कि कितना फंड है। उस फंड को क्या करेंगे, सिंपल सा सेलेक्ट एक्सचेंज कर लेंगे, कुछ भी डाल देंगे यहाँ पे, अमाउंट जो भी है वो अमाउंट यहाँ पे डाल के और आप सबमिट कर देंगे तो आपका फंड जो भी है विड्रॉ हो जाएगा छः बजे, छः साढ़े छः सात बजे तक में आपका पे आउट आ जाता है। अगर आप दो बजे से पहले आप पे आउट डालते हैं तो सेम डे आपको पे आउट मिल जाएगा सात बजे के पहले, और अगर दो बजे के बाद डालते हैं तो अगले दिन आपको सात बजे वो पे आउट मिलता है। तो ध्यान रहे, जब भी आपको पे आउट लगाना है तो आप क्या करें, आप दो बजे से पहले अपना पे आउट लगाएं और यहाँ पे आप देख लें कि कितना आपका फंड सेटलमेंट है, इसके बाद ही अपना पे आउट लगाएं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें।